नमस्कार, मैं रणधीर आप सबका Parivartan Mathematics के यूट्यूब चैनल पे स्वागत करता हूं। तो चलिए शुरू करते हैं आज का क्लास। आज मैं आपको TRIANGLE का आज स्टार्टिंग दे रहा हूं। TRIANGLE का आज बेसिक क्वेश्चन कराने वाला हूं कि कैसे TRIANGLE पे बेसिक क्वेश्चन आता है, मतलब एक मॉडरेट लेवल के क्वेश्चन, नॉर्मल लेवल के क्वेश्चन करा रहा हूं, लेकिन ये सब भी एग्जाम में आते हैं, तो एक बार ज़रूर देखें ये सब कि कैसे क्या आता है एग्जाम में। और ये हम लोग आज से TRIANGLE की तरफ थोड़ा सा आगे बढ़ेंगे कि TRIANGLE में घुस रहे हैं। LINES AND ANGLE हमने पिछले वीडियो में ख़त्म किया है। तो देखिए लिखा है किसी त्रिभुज के दो कोनों का योग अस्सी है और उनका अंतर बीस है, तो सबसे छोटा कोण का माप बताइए। अच्छा देखिए त्रिभुज मतलब देखिए अगर हम बात करें कि त्रिभुज क्या होता है, तो हम लोग पढ़े हुए हैं कि जो त्रिभुज होता है उसमें आप चीज़ों को समझिएगा कि जैसे मान लेते हैं ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये एक त्रिभुज हो जाएगा। त्रिभुज का मतलब TRIANGLE होता है, आपको मालूम होगा। अब इसमें कह रहा है को, के दो कोनों का, तो कोई भी दो कोण का आप देखिए, अब मान लीजिए एक कोण एक्स होगा, अपने मन से कोई भी मान लीजिए कि एक कोण एक्स ले रहे हैं, एक कोण वाई ले रहे हैं, तो कह रहा है इन दोनों कोण का जो योग होगा वो कितना दिख रहा है, अस्सी डिग्री दिख रहा है, और इन दोनों का जो अंतर होगा वो कितना दे रहा है, बीस दिख रहा है। तो यहाँ से अगर आप ध्यान देंगे इसमें तो कोई दिक्कत नहीं है कि अगर कह रहा है कि किसी त्रिभुज के दो कोण, तो हम एक दो कोण है ना, एक को एक्स मान लिए, एक को वाई मान ले रहे हैं, तो दो कोणों का योग अस्सी है और उनका अंतर कितना है, बीस है। तो आप देखेंगे ये खत्म हो जाएगा, तो टू एक्स बराबर कितना आएगा, सौ आएगा, और एक्स बराबर कितना आ जाएगा, पचास आ जाएगा। दो से काटेंगे तो, तो एक्स बराबर कितना आ गया, पचास। इसका मतलब अगर एक्स पचास होगा तो आप इस इक्वेशन से बोल सकते हैं कि अगर एक्स पचास हुआ, ध्यान दीजिएगा, अगर x का वैल्यू कितना आया हमारा, पचास आया, तो पक्का y तीस होगा, y तीस होगा तभी तो पचास और तीस अस्सी होगा। इसका मतलब देखिए आपको क्या हो गया, आपको क्या क्या कन्फर्म आ गया कि x का वैल्यू आपको पचास आ गया है, x का वैल्यू पचास आया और y का वैल्यू कितना आ गया, तीस आ गया। तो दो कोण, इसका मतलब इस TRIANGLE में एक कोण तो पक्का पचास होगा कोई भी, और एक कोण पक्का कोई तीस होगा। तो बोल रहा है। अच्छा एक बात और आप जानते होंगे कि किसी भी त्रिभुज में जो तीनों कोनों का योग होता है वो एक सौ अस्सी होता है, और हमने भी आपको पहले वाले वीडियो में बताया है। तो आप देखेंगे ये पचास है, एक तीस है, मतलब कोई भी कोण पचास ले सकते हैं, कोई भी तीस, तो पचास और तीस अस्सी होता है, मतलब एक कोण और कितना होगा, सौ। ये रफ वर्क है इसीलिए ये सौ आया, नहीं तो सौ तो न्यू अधिक कोण हो जाता ना, ये बड़ा आएगा, तो कोई दिक्कत नहीं है। एक पचास, एक तीस है, एक सौ है, तो बोला है तो सबसे छोटे कोण के माप बताइए, तो सबसे छोटा कोण का माप तीस नहीं आ रहा है, तो बोलेंगे कितना आ जाएगा, तीस आ जाएगा। तो इसमें कुछ है नहीं, ये सब क्वेश्चन को हम लोग तुरंत कर लेंगे सब। जैसे कि अब ये क्वेश्चन देखा जाए, अगर आप इस क्वेश्चन को देखेंगे, थोड़ा सा इस क्वेश्चन को छोटा कर लिया जाए, इसे बताने में बनेगा। अब देखिए अगर आप देखेंगे तो क्या बोल रहे हैं, इसमें बोल रहा है, अच्छा आपको मालूम होगा कर एक त्रिभुज है एबीसी, एक त्रिभुज क्या है तो एबीसी, ध्यान दीजिएगा कि एक त्रिभुज एबीसी, ठीक है, मान लेते हैं कि एक त्रिभुज ले लिए, ए बी सी एक त्रिभुज ले लिए। अब उसके बाद आप देखेंगे उसके बाद क्या बोल रहा है। उसके बाद बोल रहा है कि एंगल ए बी सी, अच्छा अगर कोई आपसे बोले कि एंगल ए बी सी बराबर है एंगल ए सी बी के, तो इसका मतलब क्या होगा? अगर हम यहाँ लिखें कि angle A B C, angle A B C बराबर है किसके बराबर है, तो कहेंगे फाइव एंगल ए सी बी। तो आप जान रहे हैं इसका मतलब ये है। अच्छा अगर कोई देखिए, अगर कोई आपसे बोले ना कि ए बी सी, इसका मतलब एंगल बी के बारे में बात हो रहा है, ध्यान दीजिएगा, हम बोलेंगे किसके बारे में बात हो रहा है, बी के बारे में, और यहाँ किसके बारे में बात हो रहा है, सी के बारे में, और यहाँ किसके बारे में, ए के बारे में, और यहाँ किसके बारे में, सी के बारे में। तो चीज़ों को देखिए, अगर हम पूरा इसको पूरा लिखने से अच्छा है कि हम इसको ऐसे लिख दें, हम एंगल ए बी सी को क्या लिख सकते हैं, एंगल बी लिख देते हैं सीधा। एंगल ए बी सी को क्या लिख सकते हैं, एंगल बी लिख सकते हैं। उसी तरह एंगल ए सी बी को सी लिख सकते हैं कि नहीं, और तो ऐसे कर लेंगे तो थोड़ा कम लिखना होगा। हम बोलेंगे कि जो एंगल बी है, ऐसे लिख ले रहे हैं, जो एंगल बी है वो बराबर है पाँच गुना पाँच गुना एंगल सी के, सटा के है, कोई भी चीज़ सट के है तो गुना में ही होगा। तो यहाँ से हम बोल सकते हैं कि एंगल बी और एंगल जो सी का रेशियो आया है वो कितना आया है, तो हम बोलेंगे यहाँ पाँच बटा एक आया है, इसमें तो कोई दिक्कत नहीं। उसी तरह से आप एक और चीज़ देखिए, एक और इक्वेशन दिया है, उसमें बोला है एंगल बी, वहाँ क्या बोला एंगल ए के बारे में, तो ये वाला तो बात आपको समझ में आ गया होगा। अब एक और इक्वेशन क्या बोला है कि एंगल, एंगल ए जो है वो बराबर होगा किसके, ये सी के, तीन गुना सी के, तो तीन गुना एंगल सी के। तो यहाँ से अगर आप बात करेंगे तो क्या आएगा कि एंगल ए बटा में एंगल सी क्या आ जाएगा, तो हम बोलेंगे यहाँ तीन बटा एक आ जाएगा। तो देखिए अगर आप ध्यान दीजिएगा तो इसमें अब आगे क्या करना चाह रहे हैं आप, आगे देखिए तो यहाँ देखिए दोनों में जो कॉमन है सी है ना, दोनों में कॉमन, तो आप देखेंगे यहाँ भी सी वन है, यहाँ भी सी वन है, तो इसमें कुछ करना नहीं है, आप डायरेक्ट वैल्यू ले सकते हैं क्योंकि मिडिल टर्म ऑलरेडी इक्वल है। तो हम बोल सकते हैं कि एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी का जो रेशियो आया है तो कितना है, तो ए का तो तीन यूनिट दिख रहा है, बी का पाँच यूनिट दिख रहा है, और जो सी का दिख रहा है वो एक यूनिट दिख रहा है। तो आप इस चीज़ को देखिए कि बी पाँच दिख रहा होगा, यहाँ बी कितना यूनिट दिख रहा है पाँच, यहाँ ए कितना दिख रहा है तीन, तो ये तीन पाँच एक के रेशियो में आ गए हैं। तो आप देखिए आपको मालूम होगा कि तीनों सम, तीनों कोनों का जो योग होता है वो एक सौ अस्सी होता है, तो पाँच तीन आठ और एक नौ, तो हम बोलेंगे नौ यूनिट का जो वैल्यू आया है, यहाँ देखिए हम ये बोल सकते हैं कि जो नौ यूनिट का वैल्यू आया है वो कितने के बराबर होगा, एक सौ अस्सी डिग्री के बराबर होगा। तो एक यूनिट का वैल्यू नौ दूनी अठारह बीस डिग्री के बराबर होगा। तो आपको मांग क्या रहा है, पाँच तीन आठ एक नौ हुआ, नौ का मतलब एक सौ अस्सी, क्योंकि तीनों कोनों का योग एक सौ अस्सी, तो मांग रहा है आपको बी, आपको क्या मांग रहा है बी, तो एंगल बी मांग रहा है, तो ध्यान दीजिएगा बीस पंजे कितना हो जाएगा सौ, एक का मतलब 20 तो पाँच का मतलब 100, तो कहेंगे इसका आंसर क्या आ जाएगा 100। तो बात समझिएगा, हम यहाँ बी सीधा angle A B C, A B C का मतलब बी ही तो बोल रहा है। अगर कोई बोले ए बी सी और बोले ए सी बी, ए सी बी तो सी ही तो बोल रहा है, तो इसीलिए हम लोग शॉर्टकट थोड़ा सा यूज कर लिए हैं। बात आगे बढ़ेगा तो ये 100 डिग्री आंसर हो जाएगा। जैसे कि नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या बोल रहा है, आप देखिए इस क्वेश्चन में, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन आता है एग्जाम में, इस तरह के क्वेश्चन काफ़ी देखे जाते हैं, तो थोड़ा सा इस पर ध्यान दीजिएगा। अच्छा, इसमें कुछ करना क्या रहता है थोड़ा सा देखिएगा। बोल रहा है, अच्छा आपको मालूम होगा कि किसी भी त्रिभुज में तीनों कोण का क्या होता है। देखिए इसको थोड़ा सा हम लोग ना थोड़ा सा और पतला कर लेते हैं। तो हम लोग लिख रहे हैं कि अगर हम बोले कि कोई भी TRIANGLE में एंगल ए, एंगल बी और एंगल सी का जो योग होता है, अगर कोई भी अगर ए बी सी एक TRIANGLE ले ले तो जो योग होगा वो कितना आएगा, तो 180 आएगा, इसमें तो दिक्कत नहीं है, ये 180 आएगा। अच्छा आप देखिएगा दो, दो इक्वेशन दिया हुआ है, एक तो दिया है कि angle A minus angle B कितना दिया है, 15 डिग्री दिया है ना, और एक तो यहाँ angle A minus angle B 15 दिया, और एक और दिया है, क्या दिया है कि angle B minus angle C कितना दिया है, 30 डिग्री दिया है। और उसके बाद बोला है कि ए बी सी बताइए, जो भी बोल रहा है। तो अगर आपको ऐसे क्वेश्चन कभी भी एग्जाम में मिले तो करने का सिंपल तरीका है, आप देखेंगे, आप बस इतना इसमें देख लीजिए कि इसमें भी बी है और इसमें भी बी है, आप देख रहे हैं दोनों में बी है कि नहीं। तो आप क्या करेंगे, यहाँ एंगल सी का वैल्यू बी के फॉर्म में लिखें तो एंगल सी बराबर क्या लिख सकते हैं, एंगल बी माइनस तीस लिख सकते हैं कि नहीं। यहाँ से आप समझिए ये माइनस में है तो उधर जाएगा तो प्लस में, और इधर आएगा तो माइनस में। तो एंगल सी का वैल्यू क्या लिख सकते हैं, बी माइ एंगल बी माइनस तीस। अच्छा यहाँ पे एंगल ए का वैल्यू क्या लिख सकते हैं, तो हम बोलेंगे एंगल ए बराबर होगा पंद्रह प्लस एंगल बी। तो बात को समझना ये है कि हम क्या कर रहे हैं, दोनों में बी था तो यहाँ से सी को बी के फॉर्म में लिख लिए और यहाँ से ए को बी के फॉर्म में लिख लिए। अब बस क्वेश्चन आपका तैयार है, अब बन जाएगा आराम से। क्या बन जाएगा आप थोड़ा सा देखिए, जैसे कि ए को हम क्या लिखे हैं बी के फॉर्म में, आप देखिए एंगल ए को लिखे हुए हैं पंद्रह प्लस एंगल बी, मतलब ये जो होगा ये पंद्रह प्लस क्या होगा, एंगल बी होगा, ठीक है। और आप देखिए ये वाला तो इतना लिखे हैं और इस बी को तो बी ही रहने दीजिए, इसमें कोई चेंज करने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि सबको बी में ले आ रहे हैं, ये बी में ही रहने दीजिए, इसको कुछ मत कीजिए। लेकिन सी का वैल्यू है आपके पास, एंगल सी जो है वो कितना दिख रहा है, तो बोले एंगल सी जो दिख रहा है वो एंगल बी माइनस कितना है, तीस है। और आप जान रहे हैं कि ये वाला ये वाला और ये वाला, ये सबका योग कितना दिख रहा है, तो 180 डिग्री। बस अब इसको सॉल्व कर लेंगे तो एंगल बी आ गया और बी आ गया तो सब आ जाएगा। जैसे कि जोड़ेंगे बी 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 तो एंगल बी तीन बार तो थ्री एंगल बी। और आप देखेंगे 15 में से अगर 30 घटाएंगे तो माइनस का 15 आएगा और बराबर 180। अच्छा ये जाके उधर जुटेगा तो थ्री एंगल बी बराबर क्या आएगा, तो माइनस पंद्रह जो है उधर जाके जुटेगा तो एक सौ पंचानवे कर देगा। तीन से काटिए, तीन से काटेंगे तो छत्तीस अठारह, तीन पंजे तीन पंजे पंद्रह, तो ये कितना आ जाएगा पैंसठ डिग्री। तो एंगल बी अगर पैंसठ है, ध्यान दीजिएगा एंगल बी अगर पैंसठ है तो हम यहाँ पैंसठ लिख सकते हैं, तो पैंसठ में से तीस जाएगा तो एंगल सी कितना आ जाएगा पैंतीस जाएगा कि नहीं, पैंतीस हो जाएगा कि नहीं। पैंसठ रखेंगे तो पैंसठ में से तीन तीस गया पैंतीस। और यहाँ पे अगर एंगल ए का बात करें तो अगर हम यहाँ पे बी का वैल्यू अगर हम पैंसठ रखेंगे तो कितना आ जाएगा, तो हम बोलेंगे पैंसठ में अगर हम पंद्रह जोड़ेंगे तो ये कितना आ जाएगा अस्सी आ जाएगा। इसका मतलब ए अस्सी। तो देखिए तीनों का वैल्यू आ चुका है आपके पास, आप देखिए तीनों का वैल्यू आ चुका है, बी भी है सी भी है, तो बोल रहा है क्या होगा ए, तो ए कितना है अस्सी, ठीक है, बी, बी कितना है पैंसठ, तो ए अस्सी, ये तो पैंसठ नहीं दे रहा है, तो ए अस्सी, बी पैंसठ और सी कितना होगा पैंतीस। तो ऐसा तो ऑप्शन नहीं है, इसका मतलब ये तीस को बाई मिस्टेक लिखा गया है, आप यहाँ पैंतीस कर लीजिएगा, ये पैंतीस होगा और यही आंसर होगा, अस्सी पैंसठ और पैंतीस। तो इसको कर लीजिए, ठीक। तो आगे बढ़ा जाएगा, आपको धीरे धीरे चीज़ों को समझ में आ रहा है और ये सब काफ़ी आसान सा क्वेश्चन है, तो इसमें हम ज़्यादा वक्त नहीं दे रहे हैं, हम सिखाते चले जा रहे हैं। जैसे कि अब इसी क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है ये ये कोण है त्रिभुज के, तो एक्स का मान, तो आपको मालूम है कि त्रिभुज के अगर ये कोण है तो सभी एंगल मिला के कितने होंगे, ये इतना सब मिला के तीनों कोनों का योग 180 होता है, त्रिभुज के तीनों कोनों का योग 180 होता है। तो इसको आप इसको और उसको तीनों को जोड़ के किसके बराबर लिख देंगे, 180 के बराबर लिख देंगे। तो अब क्या आपका नहीं आ जाएगा x का वैल्यू, एकदम आ जाएगा जी। आप जोड़िए, ये x जोड़िए, तीन दो पाँच और एक छः, तो ये तो छः एक्स आ रहा है। अच्छा चार पाँच चार नौ, नौ में से तीन गया छः, नौ में से तीन गया छः, बराबर का कितना 180, तो 180 तो अब घट में छः घटेगा तो कितना आ जाएगा एक सौ चौहत्तर आ जाएगा, आ जाएगा। तो अगर x का वैल्यू निकाले तो छः से इसको काटते हैं, छः से काटेंगे तो छः दूनी बारह, पाँच आएगा चौवन, नौ छः के चौवन, उनतीस आ जाएगा। तो कहेंगे कि जो x का वैल्यू है वो कितना आ गया है, उनतीस आ गया।
तो ये सब क्वेश्चन में कुछ है नहीं ज़्यादा कि हम आपको ज़्यादा समय दे, तीनों कोनों का योग 180 है, ये सब काफ़ी इजी क्वेश्चन है। इसमें हम क्या करें, इसमें तो कुछ करना ही नहीं। अब देखिए ये वाला भी काफ़ी आसान है, ये तो देखने में ही खाली बड़ा है, इसका तो कुछ है ही नहीं, ये तो लल्लू राम टाइप का क्वेश्चन है जी। देखिए एकदम आसान आसान क्वेश्चन है, आज तो आपको बहुत मज़ा आ रहा होगा, कुछ करना नहीं पड़ रहा है, एकदम इजी लग रहा होगा, और आपसे भी बन रहा होगा तो आपको भी खुशी हो रहा होगा कि हमसे भी कुछ बन जाता है। तो ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे तीनों कोणों का अनुपात दिया है, क्या दिया है कि दो अनुपात तीन अनुपात एक, तो आपको मालूम है कि तीनों कोण मिलके तीन दो पाँच और एक छः, ये जो छः यूनिट है ये 180 डिग्री के बराबर होगा, तो एक यूनिट का छत्तीस अठारह तीस डिग्री के बराबर होगा, तो कह रहा तीनों कोण, तो ये हो जाएगा तीस दूनी साठ डिग्री, ये कितना हो जाएगा तीस तिहाई नब्बे डिग्री, और ये कितना होगा तीस एका तीस। तो आपका आंसर आ गया साठ नब्बे तीस, साठ नब्बे तीस। क्या बोल रहा है ए बी सी ना, तो साठ नब्बे साठ नब्बे और तीस, इसका मतलब आपको ये वाला में आ गया साठ नब्बे और तीस, कौन सा पहला साठ नब्बे तीस। नेक्स्ट क्वेश्चन चलेंगे हम लोग। इसमें आप देख रहे होंगे कि ये आपको पहला क्लास है, त्रिभुज का बेसिक क्वेश्चन है, तो आपको काफ़ी आसान लग रहा होगा, सीखने में मजा आ रहा होगा। अच्छा अगर हम देखें इसी क्वेश्चन को देखिए आप, अगर इस क्वेश्चन को देखेंगे तो इस तरह का अनुपात में अगर हम आपसे बोले कि क्या दिया है, बोला है क्या, देखिएगा थोड़ा सा देखिएगा, बोला है कि एंग सॉरी टू एंगल ए बराबर है थ्री एंगल बी बराबर है सिक्स एंगल सी। तो आपको अनुपात पढ़े होंगे, तो यहाँ से अगर हम बोले आपसे कि एंगल ए एंगल बी और एंगल सी का अनुपात बताइए, तो आप बोलेंगे काफ़ी आसान है, ए के बाजू वाला को पलटिएगा तो ए का वैल्यू आएगा, तो दो को पलटेंगे तो एक बटा दो आ जाएगा, बी के बाजू वाला एक बटा तीन आ जाएगा और ये एक बटा छः आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं। अब आपको इसको नॉर्मल करने आता होगा, अनुपात आप पढ़े होने चाहिए। अगर आप कोई एडवांस का बैच अगर आप देख रहे हैं तो रेशियो तो आपको कम से कम आना ही चाहिए ना। तो आप देखिए अगर इसको हम नॉर्मल करेंगे तो छः से गुना करना होगा, छः से गुना करना होगा तीनों में, तो ये जो आएगा दो तीन छः, तो ये तो तीन आ जाएगा, ये कितना आ जाएगा तीन दो ना, ये सब बहुत फास्ट हो जाता है, मन में हो जाता है, हमको तो करके दिखाना पड़ रहा है ना, आप जल्दी कर लेंगे। एक इसका मतलब ये है कि तीनों त्रिभुजों का, त्रिभुज के तीनों कोनों का जो अनुपात है वो तीन दो एक आया। तो आप जान रहे हैं तीन दो पाँच और एक छः, तो हम बोले कि छः का मतलब कितना डिग्री, तो आप बोलेंगे एक सौ अस्सी डिग्री, तो एक का मतलब तो छत्तीस अठारह तो तीस डिग्री, तो एक का मतलब तीस, तो कह रहा है एंगल बी बताइए, तो बी का मतलब ये मांग रहा है ना, तो हम बोलेंगे ये तो आसान है तीस दूनी साठ डिग्री, तो इसका आंसर क्या आ जाएगा साठ डिग्री।
तो आपको अच्छा लग रहा होगा। हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं और तीन क्वेश्चन बचा है, इसको कंप्लीट ही कर लेते हैं। ये वाला क्वेश्चन में क्या मांग रहा है, ए मांग रहा है, इसको तो बताने की भी ज़रूरत नहीं है, इसको बताने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि अगर कोई बोले कि बी और सी मिलके कितना है 130, ध्यान दीजिए ये 50 आ जाएगा आंसर। कैसे, ये तो बहुत ईजी क्वेश्चन है कि एंगल बी और एंगल सी मिलके कितना हो रहा है, कहेंगे ये 130 हो रहा है, तो आप जान रहे हैं कि तीनों कोण मिलके 180 होता है और दो को मिलके 130 हो जा रहा है, तो एंगल ए 50 नहीं होगा। मतलब कैसे आप समझ पा रहे हैं कि नहीं समझ पा रहे हैं? इतना अगर नहीं समझ में आ रहा है तो क्या समझेंगे आप, एक बात बताइए, आप ही खुद बताइए, कोशिश कीजिए समझने का। आप देखिए कि दो ए बी और सी मिलके 130, मतलब बी और सी ये मिलके कितना हो जा रहा है 130 हो जा रहा है, तो उधर घटेगा तो एंगल ए नहीं आ जाएगा 50, तो बोलेंगे ये 50 आ गया, इसमें कुछ नहीं, वो ऐसे ही क्वेश्चन दिया हुआ है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा, काफ़ी आसान क्वेश्चन था। अब हम लोग यहीं पे आज क्लास समाप्त करेंगे, बाकी दो क्वेश्चन जो रह गया है हम लोग नेक्स्ट क्लास में इसी को शुरू करके ख़त्म कर देंगे आपको, तो आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि ये काफ़ी रात हो गया है, सुबह में हम लोग का क्लासेस रहता है ऑफलाइन। तो आज का क्लास यहीं समाप्त करते हैं।